तो ये सारा function तो पढ़ लिए ना हम लोग सबसे बन क्या कि नहीं बना है देख ये बात ऐसा है ना कि जो लोग लेट एड़ मिशन लिए है उन लोग के लिए मैं दुबारा तो नहीं पढ़ा सकता ठीक है लेकिन हां दुबारा वो चाहे तो पडोस का मदद ले सकते है उनसे कुछ चीजे नहीं बनता है ठीक है तो वो पूछ सकते हैं सिधा उनको मैं बता दूँगा ठीक है और जो पुराना कुछ सेशन चले है ठीक है उसका recording आपको YouTube पे मिल जायेगा ठीक है योटूब पे घर जाये बिस्तर के अंदर आराम से सो जाये फिर देख लिजे फिलिम के जैसे ठीक है और practical करिए ठीक है नहीं बनता है तो पूछ लीजिए इंटरनेट नहीं है क्या मेरे में चलिए connect हो जा रहा है तुरंते ठीक है सर्च कर लिया मैं YouTube ठीक है YouTube पे आपको MS Office का भी विडियो मिल जायेगा एक दो तीन मेनू सायद है जो मैं record नहीं कर पाया था इसी पढ़ा दिया था ठीक है तो भी मैं बता दूँगा अलग से कोई दिक्कत नहीं है मुझे बताने में ठीक है पता नहीं क्या लंबा चौड़ा भासर दे रहा है मेरे को ज़रुत नहीं है सुनने का मन नहीं है ठीक है एंटर करूंगा इधर से मैं ठीक है आ गया प्लेलिस्ट में आप लोग आ जाईए ठीक है और प्लेलिस्ट में यहां पर देखे मिलेगा MS Word 2007, 2010 भी है ठीक है तो यहां पर प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा जितना भी मैं MS Office बताया हूँ और सारा इसमें है ठीक है तो आप यहां से पढ़ लोगे ठीक है आवाज नहीं आ रहा है क्योंकि मैं यहां से रूद कर rख रहे हूँ ठीक है नीचे आपको सारा मिल जायगा ठीक है ठीक और यह जितना भी सेसंस था, वो सारा यहां पर आपको मिल जायगा, ठीक है यह है अटिस्क्रिप्शन यहाँ पे आपको कुछ menu दे, sort cuts वगर जो मैं बताया हूँ वो सायद मिल जाएगा सारे में मिलेगा कि नहीं पता मेरे को लेकिन सभी के description में आप देख लीजेगा sort cut बटन भी यहाँ पे मिल जाया करेगा आपको ठीक है? तो यहाँ से पढ़ लीजेगा जो चीजे नहीं समझ में आएगा पूछ लीजेगा, ठीक है? कोई दिक्कत किसी को कोई समस्या है तो बताईए, समस्या नहीं है तो मत बताईए जी और मैं नीचे आऊंगा, ठीक है? तो यह देखी एकसल वाला जो था वो चार वीडियो अपलोड कर दिया हूँ बाकी अपलोड नहीं कर पाया हूँ जिसको क्यों मैं अपलोड कर दूँगा आप लोग देख लीजेगा, ठीक है? इसका भी नीचे पूरा recorded है, यह देख लीजे, ठीक है? अभी तो चारी है, बाकी अपलोड हो जाएगा आपका ठीक है? तो आप देख लीजेगा, इसके भी description में सायद नहीं है इसमें ठीक है? तो एकसल का मिल जाएगा, वर्ड का मिल जाएगा, इसी तरह से आपको ठीक है? प्रोग्रामिंग का भी मिल जाएगा आपको इसमें, लेकिन प्रोग्रामिंग में अभी आपको बताया नहीं हो, तो बताऊंगा, तब यहां से भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है? दिमाग खराब कर दिया यह लाइट अब तो इसको लगता है कि मैं इतना फाल्द हूँ चलिए ठीक है, लाइट का वेट कर लेते हैं, ठीक है? यह नोटपैड में बनाया हूँ, ठीक है? यह बाकी प्रोग्रामिंग किया हूँ, यह डेटाबेस का प्रोग्रामिंग है, ठीक है? तो आप प्रोग्रामिंग का पर वीडियो पढ़ सकते हैं यहाँ पर कुछ फिलिम भी है या आप चाहें तो फिलिम भी देख सकते हैं ठीक है लेकिन आप लोगों को तो दिख नहीं रहा होगा तो मैं काई के लिए भासर दे रहा हूं इतना इतलि बंद कर देता हूं में ब्राउजर लाइट को आने दीजिये देख लेता हूं 2,4,5,10 मिनित ठीक है चलिए इसको भी पाउस करके रखता हूं मैं यह उपर वाला सारा हो गया था ना चलिए उपर वाला गर सारा हो गया था तो मैं सम प्रोडक्ट से शुरू करता हूं ठीक है चलिए इसको मैं बंद कर दे रहा हूं ध्यान से देखिए का आप लोग ठीक है कुछ Excel सीट है क्या मेरा डेक्ट अप में सम ये तो है इसमें कुछ है क्या प्रोडक्ट ये तो सिर्फ course है product अगर कहीं है नहीं चलिए मैं इसको बंद कर देता हूँ ठीक है EXEL यहाँ पे product लिखता हूँ इसको pause कर देता हूँ तब तक बड़ा ना बन जाए ये मैं data type करके ready कर दिया ठीक है इसको table में create कर दो तो क्या आप लोग कर रहे हैं तो कर दे रहा हूँ कहा लेकिन कहे control T दबाया dialogue box आगया enter मार दिया ये table में बंद हो गया ये ठीक अब मैं क्या चाह रहा हूँ न यहाँ पे total price मेरे कुछ चाहिए total ठीक यहाँ पे total price चाहिए इन सब का ठीक है तो मैं कैसे निकालूंगा control alt equal to मारा alt equal to मारा ठीक है ये आ गया total ठीक है लेकिन मैं ऐसे तो निकालूंगा ने मैं कैसे निकालना को बोल रहा हूँ यहाँ पे दिखा रहा हूँ ठीक है equal to का sign दिया इसको लिया multiply कर दिया किससे इससे ठीक, एंटर मारा, यह आ गया, ठीक, इसको खीच लिया पकड़के तो इतना हो गया, ठीक है, अब इसको मैं यहाँ पे all tick world to मारूंगा, ऐसे, यह total price आ गया ना, आ गया, क्यों है चुप क्यों हो, बोल नहीं रहा, क्या चीज, इसका और इसका मैंने गुड़ा कर दिया आपस मैं यह देख लिजिए, यहाँ पे ऐसे, ठीक है, और गुड़ा करके मैं इसको auto fill कर दिया, पकड़के खीच लिया नीचे, तो आगया ना total, आगया total, ठीक है, चलिए, क्या, मैं इस तरह से जोड़ूंगा, इस तरह से जोड़ूंगा, तो काफी समय लएगा, मजा नहीं आ product कहीं है function, हाँ, है तो मिल गया, यह देख लिजिए, ठीक, यह बोल रहा है, array बताओ मुझे, ठीक, मैंने array बता दिया, यह ले लो, ठीक, कॉमा दिया, अब बता रहा, दूसरा array बताओ मुझे, यह देख लिजिए, बता दिया, enter मार दिया, सच में जोड़ दिया क्या, यह internally क्या किया, इसको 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 आपस में multiply करके जोड़ दिया, ठीक, लेकिन ध्यान रहे इस formula में एक बात आपको, कि इधर का total data और इधर का data बराबर होना चाहिए, जैसे मैंने total बराबर ही रखा है न, तो यह इसलिए जोड़ के मेरे को यहाँ पे दे दिया, यह multiple sheet में काम करेगा या नहीं करेगा, ठीक, तो enter दबा दिया जी, multiple sheet में यहाँ पे यह देखिए, आ गया, फिर भी यहाँ पे बता रहा है, यह देखिए, ठीक है, तो यह काम कर दिया जी, आप different workbook में भी करके देख लीजेगा, ठीक, ठीक है, हो जागा, बड़ा आसान काम है है सब तो, चलिए जी, दूसरा कोई formula, some product formula clear सबको, चलिए, इसके बाद देखते हैं क्या ये वाला formula, date 365, ठीक है, delete मार दिया सारा data में, ठीक है, यहाँ पे control दबाया और semicolon दे दिया, आगया मेरा date, ठीक है, यह देखिए, एक ठूँ, यह भी error आता है, ठीक है, उस दिन मेरे को याद नहीं आ रहा था, आज याद आ गया, ठीक है, यह error आ है, तो क्या करो, पकड़ के खीच दो ऐसे, ठीक हो जाएगा, ठीक है, यह कोई error तो है नहीं, अब control के बाद यहाँ पर फिल से insert कर दिया, यहाँ पर 17 तारिख दिख रहा है, ठीक, मैं इसको क्या कर दूंगा, 50 तारिख कर दूंगा, पचास तारिख कर दिया, ठीक है, यह पंद्रह तारिख कर दिया, ठीक, 25 तारिख थोड़ा सा ज्यादा हो जा रहा था, ठीक न, अब मैं क्या करूंगा, मेरा ये requirement है कि इन दोनों तारिख के बीच में कितना जो है, दिन गयप है, ठीक है, क्या करूंगा, इक पर टू का साइन दे दूँगा, डी, ए, वाई, यहां पे डे, क्या, 360 है, 365 में क्यों पूल रहा था पर, यहां कितना लिखा हम, 365 हम, गल पूलती निख दिया, क्या मैं, छोड़िये, कुछ जओ हो काम होने से मतलब, ए, देख लीजे, कॉमा दिया, फिर यहां पे आया, एंटर कर दूँ मैं, यह तो माइनस में ले गया, इसलिए माइनस में ले गया, क्योंकि पहला डेट में इस जादा डाल दिया, फिर यह हो ग ठीक, ABS function मैं आपको बताया था, ABS, ठीक, ऐसे, ठीक, यह देखे, आ गया, अब इसको मैं क्या करूंगा, 25, तो 20 और 25 पाच्चीस पाच दिन का गया फैना, तो यह यहां पे आ गया, 5 दिन का, ठीक है, यहां पे मैं 22 कर दूं तो क्या हो गया, 365, ठीक है, यहां पे क्या कर दूं आप, 24 कर दूं तो क्या हो जाएगा, इतना दिन, ठीक है, तो यही है, बाकी तो इसमें कुछ रखा नहीं है, ठीक है, यही है आपका, date 360, clear date 360 function आपको, चलिए जी, एक ठोगे, इसका क्या मतलब है, पकड़ के इसको खीच लूंगा, मैं नीचे ऐसे, ठीक है, यहां पे मैं लिख देता हूँ, ऐसे, ठीक है, यहां पे लाता हूँ, date में आता हूँ, और यहां पे मैं क्या करता हूँ, इसको right लिख करके करता हूँ, मैं self format, ठीक है, और यह वाला पे click करता हूँ, मैं ठीक है, ठीक है, एक ठो और M दे दूँगा, तो पूरा लिखा जाएगा, हटा दूँगा, एक एम कर दूँगा, तो ऐसा जाएगा, यह फर्मेटिंग बताऊँगा, मैं थोड़े देर में आपको, यह देख लीजिए, ऐसा आ गया, पकड़ के मैं इसको खींच लिया ऐसे, ठीक, आ गया ना यहां पे, अब मैं क्या चाह रहा हूँ ना, कि यह same date आए, और यहां पे आजाए, वो same date, ठीक है, लेकिन December के दिखाँ पे कोई और महीन आजाए, तो मैं क्या करूँगा, e-date function का इस्तेमाल कर लूँगा, e-date, बोर रहा है, return serial number of the indicate number two month before, after, पता नहीं क्या क्या बोल दिया, इसमें click कर दूँगा, कौमा दे दूँगा, ठीक है, एक यहां लिखके एंटर कर दिया, यह तो मजा नहीं आया जी, यह क्या बोल दिया, ऐसा, दो कर दिया, ऐसे हो गया, यह तो मजा कर रहा है, मजा नहीं आ रहा है, यह टाइम है, डेट है, ठीक, इसका फॉर्मेटिंग में बदल दो क्या, पकड़के जी खीच लो, ठीक है, तो यह क्या है, दूसरा आ गया, ठीक है, इसका मैं फॉर्मेटिंग कर दे रहा हूँ, ठीक है, जैसे इसका फॉर्मेटिंग किया मैं, ठीक है, यहां पे कस्टम में आ जाता हूँ, और यह जो डे लिखा है, यहां पे, यह वाला फॉर्मेट में ले लेता हूँ, ठ तो ही आजागा, दस्वा लिख दूँगा, ते यह आ गया, दस्वा महीना मैंने अक्टूबर ही होता है न, यहाँ पे डबल क्लिक किया तो फिल हो गया, ठीक है, तो महीने को यह बदल देता है, ठीक, आपको कैसा लगा फंक्शन, बहुत बढ़ी हा लगा, ठीक, चलिए जी, हटा दिया मैं इस फंक्शन को, इडेट को, यह क्या बोल रहा है, इओ मन्थ, पता नहीं, मुझे भी पता नहीं है, बहुत बोल गया होंगा, सायद इंड ओप मन्थ है, ठीक है, देखते हैं क्या करता है, इओ, इदेखें, इंड ओप मन्थ आ गया, रिटन सेरियल नंबर, यह मैं किया, मैंने नाम पूरा लिखा नहीं, और दबा दिया, इंड ओप मन्थ, ठीक, स्टार्ट डेट यह डाल दिया, ठीक है, कौमा दे दिया, ठीक है, और यह मन्थ पूछ रहा है, एंटर कर दिया, आखरी महीना यह होता है, ठीक है, 31, यहाँ पर मैं 10 दे दूं क्या, यह देखिए, इसमें फिर अब क्या दे देता हूँ, दो दे दूं, तीन नहीं, दो देता हूँ मैं, यह देखिए, यहाँ पर जो, तीन दे दूं यहाँ पर, चार दे देता हूँ अब, अपरेल 30 दिन का होता है, चलिए जितने दिन का भी हो, हमें क्या लेना देना, ठीक है, डबल क्लिक किया, कुछ नहीं हुगा, खीचूंगा नीचे, ऐसे आएगा यह, ठीक है, यह महीने का आखरी यह बताता है, और कुछ नहीं, ठीक है, और कुछ फंक्सन देखते हैं जी, यह नाव क्या करता है, यह टाइम स्टैंप बताता है, ठीक है, जैसे एकवल टू का साइन दिया, यह नो डवलू, टैब मारा, एंटर मार दिया, एड़ा गया, ठीक है, मतलब अभी तुरंत का, अजी टाइम स्टैंप गहां कहां बता रहा है, टूड़े है, एक टो, राइट लेक, सेल फॉर्मेट, ए देखिए, ऐसे कर दूगा तो यह टाइम बता देगा, ठीक है, टाइम भी बता देगा, ठीक है, यहां से इज़ फॉर्मेट सोगर अगरते हैं तो, यह देखिए ठीक है तो यह ही है now function ठीक है यहाँ पर बोल रहा है return current date and time formatted as a date and time ठीक है यह date and time बताता है किस format में जो format आप चाहें ठीक है तो यह date time now function यही काम करता है current time इस टेम बता देगा आपको now function clear हो गया सबको कुछ बोलोगे ठीक है जब हो गया तो अच्छी बात है उसके बाद है today today क्या करता है यह क्या बोलता है date बताता है ठीक है इकवर्टो का sign today लिख देता हूँ today यह बोड है current time date current time date बताएगा ठीक है यह करके enter कर दिया तो यह आज का date बता रहा है कल अगर मैं एक्सल सीट open करूँगा तो यह कल का date बताएगा परसो open करूँगा तो परसो का बताएगा जब open करूँगा तब का बताएगा ठीक है तो यह आज का date बने current date यह पताता है जैसे मान लिजिए आपको कुछ मतलब ऐसा आपको requirement है ठीक है कि आप जब एक सल खोले तो उसका उसी दिन का time का आपको जरूरत है ठीक है जहाँ पर आपको current time का जरूरत पढ़ता है यहाँ पर आप today function का इस्तेमाल कर कर लोगे जैसे रसीद वगर काटने में कही जबरत पढ़ता है न तो वहाँ पर आप इस function का इस्तेमाल कर लोगे ठीक है तो यही है today function का माने हो गया दो function इसमें मैं नहीं लिखा हूँ अभी लिख देता हूँ date, time टाइम ठेक यहां पर मैं आ जाता हूँ ठेक है लिखता हूँ इक्वल टू डी टी ठेक बोल रहा है एर डालो मैं एर में दे दिया 2021 कॉमा बोल रहा है मन्थ डालो मन्थ दे दिया 15 ठेक है और डेट दे देता हूँ 12 काम करेगा जी काम करेगा नहीं करेगा कर दिया जी ठीक है 12 कर देता हूँ जी यह देखिए आ गया 12 हो आ महिना ठीक है 12 में कितना जोड़ेंगे तो 15 आयेगा तीन जोडेंगे तो 15 आजाएगा और मैंने दे दिया था 15 तो यहाँ पे क्या आया था तीसरा महीना समझ में आगे आपको तो यह date जो है return कर देता है date function ठीक है थोड़े देर में इसको और देखेंगे ठीक है यह date function है, दूसरा time function है time क्या function क्या करता है time बताएगा और क्या करेगा दूसरा यह कर भी क्या सकता है क्यों एक घंटा मिनट इसको आप बता दीजिए ठीक है बता दिया मैं 6 घंटा 20 मिनिट 30 सेकेंड एंटर कर दिया ते देखेंगे आ गया ठीक है इसको time में कर दो तो ऐसा आ जाएगा यही ठीक है तो यहीं यह है time और date function आगे इस्तेमाल इसका हम और करेंगे ठीक है ज़रूरत की according अपने ठीक है तो यह वाला clear अच्छा यह left, right और mid function तो जो है मैंने उपर कहीं यह वाला यहाँ पर किया था ना बता दिया था यह एक function नहीं बता बताया था उसका नाम है find ठीक तो find function को अभी देख लेते हैं ठीक देखते हैं अब find function ठीक है जैसे मालो यहाँ पर plus कर दिया 9,1 कर दिया space दे दिया यह दे दिया यह दे दिया फिर कोई number 2,3,4,5,6,7,8,9,10 दे के enter मार दिया यह कुछ ऐसा आ गया जी ठीक है ओ यह ऐसा ही आएगा यहाँ पर मैं आता हूं जी इसको क्या कर देता हूं ठीक ठीक इसी को मैं पकड़ के खींच लिया तो यह repeat हो जाएगा ऐसे ठीक अब मैं क्या चाह रहा हूं न कि जैसे माल लीज़ यह यह है ठीक यहाँ पर मैं pin code डाल दिया इतना यहाँ का जो pin code है इतना हो गया यहाँ का जो pin code है एक अंक का हो गया ठीक है यहाँ का इतने अंक का pin code हो गया ठीक है यहाँ पर इतने अंक का pin code हो गया ठीक है अब मैं कथा आपको क्या बताया था जी position गिन लो यहाँ का और फिर left और right function की according पकड़ के खीच लो यही बताया था न मैं अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे तो position हमको मालूम ही नहीं है यह dash का जो minus का मैं sign दिया उसका तो position ही सब का अलग-अलग है अलग-अलग है ना तो यहाँ पे हमारे पास problem आ गया problem अभी इस problem का solution में क्या करेंगे क्या एक-एक्ठो सब का position को हम गिनेंगे और फिर पकड़ के खीच लेंगे बहुत समस्या आ जाएगा तो इसके लिए हम क्या करेंगे एक function आ गया find equal to sign दिया मैं find आ गया ठीक है यह बोला है text मुझे बताओ ठीक यह text मैंने बता दिया इसको फिर कॉमा दिया अब find जो करना है वो वाला text बताओ जी मैंने बता दिया ठीक है ओ नो इसको value गलत मिल गया यह आ गया कॉमा दिया यह बोल रहा है start number start number में मैं क्या दो मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है ठीक है within no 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 मैं गलत दे दिया जी यहाँ पे लिखा है पहला find text मेरे को यहाँ पे देना चाहिए था ठीक है यहाँ पे दे दिया ये within text ठीक है यहाँ पे बोल रहा है start number दे दो मुझे ठीक है start number में मैं क्या दे दो plus दे दू पर मुझे doubt है इस पे कि यह काम करेगा नहीं किया थोड़े देर मैं सोचता हूँ कि इसमें देना क्या है मुझे हाँ जी यहाँ पे क्या कर दूँगा मैं सबसे पहले मैंने मुझे पता कैसे चला मैं यहाँ पे पढ़ लिया भोल गया था ठीक है तो मुझे पता चल गया ऐसे कर दिया यहाँ पे मैंने ऐसे दे दिया ठीक है कॉमा दिया within text में यह दे दिया बोल रहा है यह start कहां से कर दो मैं बोल रहा हूँ पहले से कर दो न यह कर दिया ठीक है यह 4 यहाँ पे आ गया ठीक है अब इसको मैं पकड़ के खीच लूँगा नीचे तक ठीक है चार पाँच पाँच छे साथ आठ नव दस ठीक है ऐसे ले लाया तो ये क्या हो गया अब हमको ये बता दिया ठीक है ये functions कि कहां पे है वो ठीक अब हम क्या करते थे कि left right function में position ही बताते थे न position बताते थे हम लोग अब मैं क्या करूँगा कि यहां से position उठा लूँगा find function से ठीक कैसे बता रहा हूँ left वाला पहले निकालता हूँ ठीक है left बोल रहा है text बताओ जी ये ले लो ठीक है left से निकाल लेंगे हम लोग ठीक है शुरू कहां से करें ये ले लो text ठीक number of character कितना character निकालना है ठीक मैं बोलता हूँ कि जी यहां से उठालो कितना character निकालना है ठीक enter कर दिया निकल गया है देख लिए पूरा ठीक निकल किया न पूरा अब यहां पे एक समस्या है क्या समस्या है आप समस्या देखी रहे हैं क्या समस्या है बैर्स भी जोड दे रहा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे minus करके one करके enter मार देंगे अब यह perfect निकल जाएगा यह देख लिज़े यह कौन सा फर्मूला से निकला मैं find से न find किया ठीक है बोल रहा है find क्या करना है यह हमको find करना है यह वाला text ठीक है कॉमा अब text बताओ यही वाला text है जी फिर कॉमा बोल रहा है start number बताओ 0 बता दिया फिर bracket बंद किया एक हो तो यह find वाला bracket बंद हुआ दूसरा bracket left वाला बंद है ठीक एंटर मारा अब फिर से वही दिक्कत आया तो यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा यहाँ पे आके minus one कर दूँगा ठीक यह क्या होगा कि यहाँ से यहाँ तक तो find function है न आप लोग को दिख रहा है मैं windows प्लस दबा देता हूँ ठीक यह देख लीजिए आपको दिख रहा है आप यहाँ पे ठीक है यहाँ से यहाँ तक find function है find function क्या करेगा यह जो lining वाला है न पोजीशन यहाँ पे return कर देगा और पोजीशन में से एक minus कर देंगे हम यहाँ से और फिर जो number आएगा उससे निकल जाएगा यह देख लीजिए ठीक अब इसको पकड़ा मैं double click मारा वहाँ पे और फिर पूरा पूरा अपने आप फिल हो गया यहाँ तक ठीक separate कर लिया हमने न अब ठीक उसी तरह से यहाँ पे भी निकाल लेंगे right function के द्वारा equal to assign दिया right function किया ठीक है यह text है जी कौमा दिव दूँगा कहां से हम कोई start करना है ठीक है मतब कितना character लेना है number of character कितना character लेना है तो कितना character लेना है मैं फिर से find function लगाऊंगा ठीक यहाँ पे बोल दूँगा यह number है जी कौमा ठीक है मैं भूल गया within text नहीं यार यह थोड़ी होना चाहिए था फिर कौमा दे दूँगा यह text मैं दे दूँगा ठीक है और फिर मैं क्या करूँगा इस starting number फिर से मैं भूल गया रूखे फिर से सोचता हूँ मैं थोड़े देर अगला कौन सा है इन सब को देख लें चलिए जी इन सब को 12 तो बच गया यार इन सब को देख लेते हैं फिर या इनको देख ले इन लोग को पहले देख लेते हैं ठीक है अपर लोवर को ठीक यहां पर मैं आऊंगा ठीक है यह मैंने लिख दिया कोई टेक्स राइट फिर यहां से अपर कैस है यह ठीक है इस फंक्सन से क्या होता है टोटल अपर कैस में आ जाएगा ठीक है इक्वल टू का साइन देजिए आप ठीक है फिर लिख देजे अपर ठीक और इसको ले लाइए यहां पर करके यह देखिए अपर कैस में आ गया अब इसको कंट्रोल सी करके काँपी कर लिजिए और यहां पर राइट लिख करके पेस्ट इस पेसल में जाके पेस्ट आज़े बैल्यू कर देजिए तो यहाँ पे value paste हो जाएगा ठीक है मेरे पास सिर्फ ये एक character है ठीक है जैसे माल लीजे आपके पास अनेको नाम होगा ठीक है जैसे name होगा और यहाँ पे कई सारा name होगा ऐसे ठीक है तो आप क्या करेंगे इसको यहाँ से लिए लेंगे अपर कैस में ठीक है यहाँ पे यह देखिए enter फिर इसको क्या करेंगे आप double click मैं यहाँ पे click किया तो यह देखिए पूरा fill हो गया ना अपर कैस में अब इसको यहाँ से मैं copy करूंगा और इसको यहाँ से control shift down arrow दबाऊंगा और right click करूंगा और इसको कर दूंगा paste special में paste as a value ठीक और इसको मैं कर दूंगा delete ठीक है तो ऐसे आप बना लोगे ठीक अब यही lower case क्या करता है equal to assign दूंगा lower case में आऊंगा यहाँ पे आऊंगा enter ठीक यह lower case में total कर दिया अब यहीं पर double click किया अब यह नई फिल होगा क्योंकि इसके करीब नहीं है ठीक है यह वाला अगर इस cell में होता तो हो जाता ठीक है ऐसे मैं फिल कर दिया करके पूरा lower case में हो जाएगा अब इसी को copy paste करूंगा यहाँ पे आके ऐसे right click paste special यहाँ से paste कर दिया ठीक है अब इसको आप delete कर दिजी ठीक है तो यह formula है जिससे की आप copy paste कर लेंगे ठीक है अगला proper case भी इसमें था ना कहा गया proper case यही है अच्छा यह है proper case क्या करता है कि जैसे माली जी करके दिखाता हूं मैं आपको equal to का sign proper यहाँ पे आया enter यह क्या कर दिया प्रतीक सब्द का पहला करेक्टर को upper case कर देता है ठीक है यहाँ पे कुछ था ऐसे ठीक है एक to दबाए edit mode होगा ऐसे ऐसे ठीक है ऐसा ठीक है यह देख लीजे तो अब यह करेगा क्या की प्रतीक करेक्टर का यह देख लीजे प्रतीक सब्द का पहला करेक्टर को upper case में कर देगा यह ठीक है यही जो है इसका खासियत है ठीक यह खतम हो गया यह सारा खतम हो गया जी इसको मैं कर देता हूँ उपर ठीक है यह वाला बाकी है ना आप लोग प्रिक्टिकल करोगे क्या क्यों या फिर बाकी को बता दूँ में प्रिक्टिकल कर लो ठीक है बाकी जो फंक्शन बचा है ना इसको इसको कल देख लेंगे ठीक है तब तक मैं कुछ छोटा सा काम करके आ जाता हूँ ठीक है किस में अरे स्क्रेंस ओट लेना और वेटियम से पैसे निकालना बहुत आसान है यहाँ पे आओ इस पीपिंग टूल एक्ठो आता है एकसेसरीज में मैं जाके दिखा दिता हूँ आपको एकसेसरीज यहाँ पे यह देखे इस पीपिंग टूल है आगे आए ऐसा अब पकड़ के खीच लूँगा ऐसे फोटो खीचा आ गया सेव कर दूँगा ऐसे ठीक है डेक्ट अप पे आओंगा कर दिया सेव इसको कर दूँगा इधर यह देखे कैप्चर हो गया यह यह या फिर आपके कीबोर्ड में प्रिंट स्क्रीन नाम का एक बटन होगा उसको दबा दो एक बार प्रिंट हो गया इसक्रीन और फिर क्या करो प्रिंट में चले जाओ यहां से ठीक है यह देखे यहां से कंट्रोल वी कर दो तो पेस्ट हो जाएगा अब इसको कर दो सेव ठीक है यह देखे सेव कर दिये यह देखे इस्क्रिंसोट लिया गया पूरा ठीक है तो यह कुछ तरीके हैं इस्क्रिंसोट खिचने के विंडोज में बताऊंगा आप लोका है टेंसर ले रहे हैं ठीक है चलिए